आज मेरी मम्मी ने दूद के अंदर हार्पिक डाल करके कमाल कर दिया क्या फ्रेंड्स आप लोग देखने में इंट्रेस्टेड हैं? अगा देखने के लिए इंट्रेस्टेड है तो वीडियो को end तक देखिएगा उससे पहले में आप लोगों को चोटी चोटी से टिप पेंग ट्रिक शिया कर देती हूँ जिससे कि आप एक किचिन हो गह के काम आसान हो जाएं तो फ्रेंट्स चलते हैं आज की फर्स टिप के तरफ ये है अद्रक की तो फ्रेंट्स जैसे की मोसन चेंज हो रहा है आप सभी को पता है और सभी की घर में मुझे लगता है कि किसी ना किसी को cold and fever की बहुत ज़्यदा श्रिकायत हुई होगी क्योंकि फ्रेंट्स आज कल सभी की घर पे ये problem हो रही है और जहां एकवा cold fever जुखाम हो जाता है उसके बाद कफ की बहुत ज़्यदा श्रिकायत रह जाती है और ये काफी दुनों तक हमें बहुत ज़्यदा परेश्वान करती है तो इसके लिए हम क्या करेंगे अद्रक का एक इंची का टुकड़ा लेंगे और इसे हम गयास पर अच्छे से भूझ लेंगे अद्रक को हमें अच्छे से बूनना है ताकि वो अंदर तक अद्रक अच्छे से भुझ जाए कहीं भी अद्रक कच्चा ना रहे अद्रक का जो भी मौक्शर है वो खतम हो जाए अब अद्रक को हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और जब हमारा अद्रक अच्छे से ठंडा हो जाएगा उसके अद्रक हम इसे छील लेंगे जब अद्रक हमारा अच्छे से बुन जाता है तो इसका जो छिक्कल है वो असानी से अलग हो जाता है उसके आद हम एक grader लेंगे और grader की healthy से अच्छे से हम grade कर लेंगे और grade करने के बाद हम इसमें लेंगे सहईद जी हाँ friends घर का सहईद हो, market का हो, कोई सा भी हो चलेगा अब इसमें एक इंची चतने टुकडे में आदा चमच लगवाग हमें सहईद चाहिए तो friends में सहद इसमें add कर दूँगी और इसे अच्छे से mix कर दूँगी तो friends अगर कोई mature इंसान है तो आप उसको एक चमस दे सकते हैं अगर बच्चे हैं तो आप उसे बनवाई 4 टेस्पूरी से दे सकते हैं इससे आपको विल्कुल भी सर्दी जुखाम की problem खतम हो जाएगी अगर आपके गले में कितना भी पुराने से पुराना अगर कफो तो उसकी भी शुकायत खतम हो जाएगी तो friends एक वार इस टिप को जरूल से अपना करके देखेगा यह मेरी दादी नानी की बताई हुई टिप्स और ट्रिक है इसे हम लोग हर साल वहाँ ज़्यादा फॉलो करते हैं आप चलते हैं आज की नेक्स टिप की तरफ जो की है लेसुन की तो friends यह भी हमारे जो टिप है वो है आने वाली सर्दियों से बचने के लिए हम क्या करेंगे लेसुन की 6-7 मेनक करियां इसे मैने अच्छे से छील ली हैं उसके बाद मैं इसे ग्रेड कर लूँगी जो भी friends सर्दिया आने वाली है तो उससे भी बचने के लिए हमें छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक को पता होना चाहिए जिसे की हमें दिकत ना हो आने वाली सर्दियों से तो इसे क्या करेंगे हम अच्छे से ग्रेड कर लेंगे ग्रेड करने के बाद मैं इसमें बनवाई 4 टीस्पून हल्दी लूँगी जी हाँ फ्रेंड चो टर्मेरिक पाउडर होता है उसे हम लेंगे और उसके बाद मैं इसमें ओयल डालूँगी मैं इसमें ऐलमॉंड ओयल डाल ली हूँ आपके पास इसमें जो ओयल हो वो आप डाल सकते हैं coconut oil, बादाम का oil, या फिर आप olive oil, कोई सा भी oil इसमें add कर सकते हैं, अब इसे अच्छे से mix कर लेंगे, और mix करने का दमें इसका करना क्या है, difference में बता देती हूँ, जैसे कि आने वाली सर्दिया है, तो सर्दियों में जाएतर सभी लोग क्या करते हैं, कि हमेशा सॉक्स पहने रहते हैं 24 hour, जिसके वज़े से क्या होता है, कि पैरों की उंग्लियों में बहुत ज़्यादा fungal infection हो जाता है, उंग्लियां जो होती है, उनके जो बीच का हिस्ता होता है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा red burn हो जाता है, fungal infection या फिर other infection हो जाता है, जिससे कि बहुत ज़्याद प्रॉब्लम होती है इचिंग की शिकायत हो जाती है तो इस तरीके से जो पैर की उंग्रिया होती है वहां पर आप इस तरीके से लगा सकते हैं मैं आपको हाथ की उंग्रियों में लगा करें के दिखा रहे हूं आपकी कितना भी फंगल इंफेक्शन हो या फिर अधर इंफेक के आते हैं और हम यह पता नहीं कर पाते हैं यह ओरजिनल चावल है या नकली चावल है क्योंकि आजकर सिंधर्टिक चावल भी बहुत ज़्याद मार्केट में आने लगा है हसली है या नकली है यह पता हम घर पर लागा के बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं तो फ्रेंट्स इसक अगर आपका ये असली चावल होगा तो ये पानी की तली के नीचे बैट जाएगा अगर ये नकली चावल प्लास्टिक का ये सिंथर्टिक चावल हुआ तो ये पानी के ऊपर आ जाएगा यानि कि ये तली पर नहीं बैटेगा तो फ्रेंड्स ये घर का चावल है तो एकदम औरिजिनल चावल है, यह आप लोग देख सकते हैं, पानी में नीचे बैट गया है, ना कि यह पानी की ऊपर है, तो यह बहुत आसानी से आप घर पर पता कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी है टिप्स और ट्रिक हैं, आप चलते हैं आज की नेक्स टिप के तरफ, यह मैंने दू प्रिक्स कर देंगे, और अब हमें इसका करना क्या है वो भी मैं आज आप लोग को पता देती हुम, जैसा कि आप लोग को पता है तोहर का time आने वाला है, दिवाली पस अभी लोग अपने घर की deep cleaning करते हैं, तो मैं आपको बता रही हूँ कि मारा sink area होता है, जिसे हम daily के daily सा साद कर लें वह साफ नहीं होते हैं to complete esapa करेंगे तो आपकी exit दबे होंगे सारी सारी साफ नीई हेगा अगर हम ुंस करते हैं तो अमारी जो इस्टील होती है सींक के वह खराब हो जाएगी काली हो जाएगी हो साहते साथ में अगर हम टाइल्स की उपा करेंगे तो वो वाइट वाइट दाग छोड़ देता है बहुत ही गंदा लगता है तो इस वज़े से हम हार्पिक में कुछ न कुछ मिक्स करके करते है तो हर्पिक इतना हर्ट नहीं रहता है तो फैंट अगर आज के आपको एक भी टिपस और अच्छी लगी हो